हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे बहुत से भाइयों का एक क्वेश्चन था, उनका कहना था कि भाई हमें एक डॉग खरीदना है German Shepherd और रोटवीलर में से, लेकिन हम कंफ्यूज हैं, हमें समझ में नहीं आ रहा हमें German Shepherd ख़रीदना चाहिए या फिर रोटवीलर। हमें ये जानना है दोनों में से सबसे बेस्ट डॉग ब्रीड कौन सी है, रोटवीलर या फिर German Shepherd. तो वही बताऊंगा आज की इस वीडियो में। आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और वीडियो में अपनी राय भी दूंगा कि आपको दोनों में से कौन सी डॉग ब्रीड खरीदनी चाहिए, आप सभी के लिए दोनों में से कौन सी डॉग ब्रीड सबसे बेस्ट है, रोटवीलर या फिर German Shepherd. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दूं, अगर आप भी मेरी यूट्यूब अर्निंग के बारे में जानना चाहते हो कि मैं यूट्यूब के थ्रू कितने रुपए कमाता हूं पर मंथ या फिर टोटल अर्निंग अभी तक मैंने यूट्यूब से कितने रुपए कमाए हैं, तो वो वीडियो अब हमारे चैनल पर अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है माई यूट्यूब अर्निंग के नाम से। आप सभी से रिक्वेस्ट है जितने भी मेरे भाई इस वीडियो को देख रहे हैं उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए, उसमें मैंने सब कुछ क्लियरली बताया हुआ है। तो चलिए फिर अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले कवर करूंगा कुछ पॉइंट्स जिसके ज़रिए हमें पता चलेगा इन दोनों में से सबसे बेस्ट डॉग ब्रीड कौन सी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइस की। सबसे पहले मैं इन दोनों ब्रीड का प्राइस बताऊंगा जिससे आपको खुद पता चल जाएगा कि कौन सी डॉग ब्रीड आपके बजट में आती है इन दोनों में से, क्योंकि जब उतने पैसे होंगे आपके पास जब भी वो डॉग ब्रीड खरीद पाओगे। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, वो चाहे कोई भी डॉग ब्रीड हो, जर्मन हो, रोटवीलर हो, Laabrador हो, पग हो, चाहे कोई भी डॉग ब्रीड हो, प्राइस puppy का उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है। पूरा प्राइस क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है। कभी भी प्राइस फिक्स नहीं रहते, जगह के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से, puppy की लाइन के हिसाब से प्राइस चेंज होते रहते हैं। लेकिन फिर भी मैं अगर आपको एक आइडिया बताऊं तो रोटवीलर का puppy अगर मैं मेल की बात करूं तो आपको सत्रह से बीस हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाता है, इसके बीच में puppy स्टार्ट हो जाता है। फिर आप तो एक लाख का puppy भी ले सकते हो, दो लाख का भी ले सकते हो, फिर वो आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन मैं स्टार्टिंग प्राइस बता दिया। और German Shepherd में तो देखो कोट आते हैं बहुत सारे, सिंगल, मीडियम, डबल, लॉन्ग। तो अगर मैं puppy की स्टार्टिंग प्राइस की बात करूं तो मेल की, तो German Shepherd का मेल भी तेरह से पंद्रह के बीच में आपको मिल जाता है, जो भी नॉर्मल क्वालिटी का मेल होगा। स्टार्टिंग प्राइस है ये। फिर तो आप खुद जान सकते हो कि puppy पचास हज़ार के भी आते हैं, एक लाख के भी आते हैं, फिर तो उनकी क्वालिटी और लाइन के ऊपर प्राइस बढ़ता चला जाता है। तो आप इन दोनों ब्रीड में से देख सकते हो कि आपके बजट में दोनों में से कौन सी डॉग ब्रीड आती है। अब दोस्तों हम सेकंड बात करेंगे इंटेलिजेंट की। दोनों में से सबसे ज़्यादा समझदार डॉग ब्रीड कौन सी है, क्योंकि मेरे बहुत से भाई ये चाहते हैं कि वो एक ऐसी डॉग ब्रीड पालें जो बहुत ज़्यादा समझदार हो, उनकी बात को आसानी से जान जाए, अगर वो कुछ उसे सिखाते हैं तो वो बहुत जल्दी से सीख जाए। तो ऐसे मैं बताऊं, German Shepherd बहुत बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है रोटवीलर के मुकाबले, उसका तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है रोटवीलर के सामने। तो German Shepherd का बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड है German Shepherd. मैं आपको एक एग्जांपल बता दूं, आप सभी देखते हो हमारी पुलिस में सबसे ज़्यादा डॉग यूज़ होते हैं German Shepherd के। क्यों यूज़ होते हैं? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, वो बहुत जल्दी ट्रेन हो जाते हैं, बहुत समझदार होते हैं, सारी बातों को बहुत जल्दी समझ जाते हैं। यहाँ तक कि ऐसा भी कहा जाता है अगर German Shepherd dog breed को कोई भी चीज़ पाँच बार सिखाई जाती है तो वो उस चीज़ को बहुत जल्दी कैच कर लेते हैं और उस चीज़ को सीख भी जाते हैं। तो रोटवीलर बहुत ज़्यादा कम है इंटेलिजेंट के मामले, वो भी German Shepherd के सामने। ऐसी बात नहीं है रोटवीलर इंटेलिजेंट नहीं है, रोटवीलर ब्रीड भी बहुत ज़्यादा समझदार है, लेकिन अगर आप बात करें German Shepherd के सामने तो वो बहुत कम है। तो अब हम बात करेंगे गार्ड डॉग की, सबसे बेस्ट गार्ड डॉग कौन सा है। तो यहाँ पर कंपैरिजन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि दोनों ब्रीड ही बहुत अच्छे गार्ड डॉग हैं। अगर आप नेट पर top five guard dog search करोगे तो रोटवीलर और German Shepherd दोनों इस लिस्ट में आते हैं, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन बहुत से भाई फिर भी German Shepherd को सबसे बेस्ट गार्ड डॉग बताते हैं, नंबर वन पर आता है German Shepherd, ऐसा बोला जाता है। लेकिन मैं यहाँ पर गार्ड डॉग के मामले दोनों को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दूंगा, दोनों को बराबर ही रखूँगा क्योंकि दोनों बहुत अच्छे गार्ड डॉग हैं। अब हम चौथे पॉइंट पर बात करें कि भाई दोनों में से एग्रेसिव ब्रीड कौन सी है, दोनों में से सबसे ज़्यादा खतरनाक कौन सी है। तो आप सभी को बता दूं ये कंपैरिजन बहुत ज़्यादा आसान है, ये तो एक तरफा है। रोटवीलर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है German Shepherd के मुकाबले। आप सभी को पता है रोटवीलर कई देशों में बैन भी है, इसके कई अटैक भी सामने आए थे, वीडियोज़ वगैरह आप सर्च कर सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं है इसको पाला नहीं जाता, बहुत अच्छी डॉग ब्रीड है, कई बार एग्रेसिव हो जाती है। हम बस बात कर रहे हैं यहाँ पर एग्रेसिव की कि अगर कोई बाहर से आता है आपके घर में तो उन पर भौंकेगी, अटैक करने के लिए भी रेडी रेडी रहेगी। इन दोनों में से सबसे ज़्यादा बेस्ट है रोटवीलर एग्रेसिव की अगर बात करें तो, क्योंकि देखो आप सभी को मैं क्लियर कर दूं, बहुत सारी ब्रीड एग्रेसिव होती हैं लाइक पिटबुल, रोटवीलर, लेकिन उनको पालने का अगर आपको तरीका सही से मालूम है तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप किसी को भी पाल सकते हो। अब मैं एक एग्जांपल दूं, आप शेर को गाय की तरह नहीं पाल सकते क्योंकि शेर को शेर की तरह ही पाला जाएगा। उसी तरीके से आप रोटवीलर को रोटवीलर की तरह ही पाल सकते हो, Laabrador की तरह नहीं पाल सकते। तो थोड़ा सा मुश्किल होगा आपको पालना, लेकिन रोटवीलर बहुत अच्छी डॉग ब्रीड है। अगर एग्रेसिव की बात करें तो यहाँ पर रोटवीलर का पलड़ा भारी है। तो अब हम बात करते हैं दोनों में से फर्स्ट टाइम ओनर के लिए कौन सी सबसे ज़्यादा बेस्ट डॉग ब्रीड है। तो भाई यहाँ पर तो देखो मैं क्लियरली बता दूं, German shepherd first time dog owner के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है। क्यों बेस्ट है? रोटवीलर जो डॉग ब्रीड है वो थोड़ी एग्रेसिव होती है, अगर वो बाई चांस एग्रेसिव हो जाती है तो उसको हैंडल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। छोटे छोटे बच्चों के साथ रखना थोड़ा सा डेंजर होता है। ऐसी बात नहीं है, बहुत से भाई रखते भी हैं, मैं यहाँ पर सभी डॉग की बात नहीं कर रहा, लेकिन इस ब्रीड का कुछ भी नहीं पता कब एग्रेसिव हो जाए, इसलिए कहा जाता है सबसे बेस्ट डॉग ब्रीड है फर्स्ट टाइम ओनर के लिए German Shepherd. ये एक्टिव होती है, बहुत अच्छी गार्ड डॉग होती है, वॉच डॉग होती है और इतनी ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होती, छोटे छोटे बच्चों के साथ भी ये एडजस्ट कर लेती है। तो फर्स्ट टाइम डॉग ओनर की बात करें तो भाई German Shepherd सबसे ज़्यादा बेस्ट है। अगर दोस्तों मैं अपनी राय दूं कि दोनों में से आपको कौन सी डॉग ब्रीड खरीदनी चाहिए, जर्मन या फिर रोटवीलर, तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप फर्स्ट टाइम डॉग ओनर हो, पहली बार डॉग पाल रहे हो, तो आपको मैं यही सजेस्ट करूंगा कि आप German Shepherd dog breed लो, क्योंकि ये सबसे बेस्ट है फर्स्ट टाइम डॉग ओनर के लिए।
अगर आप पहले भी डॉग पाल चुके हो तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, आपकी मर्जी, मैंने सब चीज़ क्लियर कर दी है। आपको दोनों में से जो ब्रीड अच्छी लगती है, जर्मन या फिर रोटवीलर, वो ले सकते हो, क्योंकि दोनों ब्रीड ही बहुत ज़्यादा बेस्ट Dog Breeds हैं और दोनों ही लॉयल Dog Breeds हैं। I hope कि आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो, आप सभी को ये वीडियो समझ में आई हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching, please subscribe my channel.